नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर केरनबाला है मैं यहां वर्ड कॉलेज ओफ मेडिकल साइंसीज और रिसाज सेंटर हॉस्पिटल जजजर में मेडिसन के विभावगा द्यक्ष के रूप में कारे कर रही हूं और मैं एक निरो फिजीशन हूं तो आज मैं आपको स्ट्रोक और य यह क्यों होता है इसके क्या risk factor है किन कारनों की वज़े से व्यक्ति को बिक्ति को स्ट्रोप होने की संभावना जादा होती है तो सबसे important है इसके लिए blood pressure जो high blood pressure के मरीस होते हैं आज हम में इसका risk सब से जादा होता है उनको clot वाली बीमारी इसको हम ischemic stroke कहते हैं या brain hemorrhage दोनों होने की संभावना जादा होती है और अगर हम blood pressure को control कर लेते हैं और उसकी regular दवा ले लेते हैं तो हम इस risk को कम कर सकते हैं दूसरा risk factor है इसके लिए smoking यानि tobacco use किसी भी रूप में हम अगर तबैकों का इस्तमाल करते हैं चाहे cigarette, बीड़ी, हुका, खैनी या बैसे तमाकों खाते हैं हम चैपान में खाते हैं किसी भी तरीके से e-cigarette लेते हैं सब से हमारा stroke का risk लगभग 6 गुना बढ़ जाता है और अगर हम इसे छोड़ देते हैं इसका 7 बंद कर देते हैं तो 2-4 साल के अंदर हमारा यह risk normal population के बराबर हो जाता है तो यह बहुत आवश्यक है कि हम तमाकों से बचे हैं अगला risk factor है diabetes या sugar की बिमारी जिन मरीजों को high blood sugar रहता है उनको भी यह risk जादा होता है उसके इलावा किसी को heart की problem है heart attack की बिमारी है या वजन जादा है या जो लोग exercise नहीं करते physical activity जिनकी कम है या बहुत जादा शराब का इस्तमाल करते हैं उन लोगों को भी इसकी risk जादा रहता है और कुछ जिनको family में किसी को अगर stroke या fallage हुआ है उनके लिए भी ये risk बढ़ जाता है और ये बता आपको जानना ज़रूरी है कि अगर एक बार stroke हो गया है तो दुबारा होने की भी संभावना रहती है तो इसलिए अगर किसी को एक बार stroke हुआ है तो इसके लिए जो prevention के लिए दवाईयां दी जाती है और जो risk factor है उनको treat करने की उनको manage करने की जो सला दी जाती है वो follow करना बहुत जरूरी है इसके लिए हमारे यहां एक healing lab बनाई गई है जिसमें हम patient को counsel करते हैं उसके risk factors की lifestyle modification के लिए उसको advice देते हैं उसको meditation और yoga भी सिखाया जाता है जो की free of cost है तो मैं यह अनुरोद करूँगी कि आपके परिवार में आपके जानकारी में कोई ऐसा व्यक्ति हो तो आप उसे यहां की सिवाओं के लिए जरूर भेजें थाकि वो अपना जीवन शैली को change करके hypertension, sugar, stroke और heart attack जैसी बिवारियों से बच सके